हेलो गाइज, हमारे डॉक्टर्स और कहा जाए पैरामेडिकल की तैयारी करने वाले बेहतरीन डॉक्टर जो कि हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए हैं, उनका तहे दिल से स्वागत करते हैं। और आज इस चैप्टर का एंड किया जाएगा जिसे आपने बेहतरीन तरीके से कल भी देखा, यानी part one, part two, part three करके। अब आया है बच्चा आपका एमसीक्यू में, यानी आप कह सकते हैं जैसे कि आपके बोर्ड एग्जाम में पेपर आते हैं, एंट्रेंस एग्जाम में, उसी तरीके से क्या है वही समश्रुति भिन्नात्मक, यानी शब्दों के बीच में सूक्ष्म अंतर। सम एक लाइन में कहा जाए तो इसको बोला जाता है समश्रुति भिन्नात्मक। किसको बोलते हैं बच्चा? भिन्नात्मक, या शब्दों के बीच में सूक्ष्म अंतर जो देखने को मिलता है उस पर ये चर्चा की क्लास है। और जैसे कि हमने कहा था कि एक एक लिखते थे, फिर आपको उसका अर्थ बताते थे, पूरा कंसेप्ट आपको दे रखा था हमने, है ना, पूरा कंसेप्ट दे रखा था, तो कंसेप्ट के अंतर्गत पूरा हमने बताया। तो अब उसी के आधार पे हमने क्वेश्चन लाए हैं ताकि ऑप्शन के अनुसार आप ऑप्शन में दिए गए सही, सही ऑप्शन का चयन करें और उसके अनुसार बच्चा बताएं कि इस जो शब्द लिखा है जैसे जघन और जघन्य, इन दोनों का अर्थ क्या होगा, सही अर्थ कौन सा है। ऑप्शन ए यानी क में लिखा है बच्चा जांघ और अपराध, ख में लिखा अपराध और जांघ, ग में लिखा है जांघ और ग्रहित, और घ में लिखा है मध्य भाग और पाप। इसको ए बी सी डी भी कर लीजिएगा या हिंदी में करेंगे तो क ख ग घ। क्लियर है? आंसर दीजिएगा। जघन का अर्थ बच्चा होता है जांघ। ये जो जघन है इसका अर्थ क्या होता है? जांघ होता है। क्या होता है बच्चा? जांघ, जांघ, ठीक है, जांघ होता है। क्लियर है? अब ये जो जांघ है तो कहां पर जांघ है? दो जगह मैम है, लेकिन ये जो जघन्य कहते हैं ना, ये अपराध क्या है? जघन्य है, यानी घृणित है, घृणित, घृणित यानी ग्रहित लिखा है, ग्रहित बिल्कुल सही है, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है? अधूत और अवधूत। क्या है? अधूत दे रखा है, अवधूत। तो अधूत का अर्थ क्या होगा और आपको बताना है अवधूत का क्या होगा। आंसर दीजिए बच्चा, अधूत का अर्थ क्या होगा? तो अधूत का मतलब होता है भय रहित। क्या कहते हैं अधूत को? क्या कहते हैं बच्चा? भय, भय यानी आपके अंदर डर ना है, भय रहित। क्या हो जाएगा अधूत का अर्थ? भय रहित। नोट करिए स्पीड के साथ हमारे साथ, भय रहित हो जाएगा बिल्कुल। और अवधूत का अर्थ क्या होगा? अवधूत का अर्थ हो जाएगा बच्चा योगी, योगी। देखें तो कहां लिखा है? ऑप्शन नंबर बी, भय रहित और योगी। आइए अगले क्वेश्चन पर। कपिस, देखिए छोटी की मात्रा दे दिया, प पे छोटी की मात्रा, कपिस और कपिस। तो बड़े वाले का तो मात्रा का आप अर्थ जानते हैं, क्या होता है बड़े वाले का? कपिस। अरे भाई कहते हैं ना सुग्रीव को।
बंदर का भी पर्यायवाची है, बानर का, बिल्कुल। तो भाई ये जो बड़ी ई की मात्रा है ना मैम जी, ये कपीस का अर्थ होता है सुग्रीव कह दीजिए, या इसको हम कहते हैं बच्चा बंदर का भी पर्यायवाची होता है कपीस, इसी को बानर भी कहा जाता है, बानर बिल्कुल सही है कि नहीं। तो कहां पर दिख रहा है सुग्रीव? दोनों जगह दिख रहा है। लेकिन ये जो छोटी ई की मात्रा लिख दिया, छोटी की मात्रा अगर लिख दिया कपिस यानी मटमैला, इसका अर्थ क्या होता है? मटमैला। जैसे कि गंदगी की वजह से कपड़े क्या हो जाते हैं? मटमैले हो जाते हैं। तो मटमैला और क्या हो जाएगा? सुग्रीव। सही ऑप्शन नंबर डी। जिन जिन विद्यार्थियों का सही है तो एक बार अपना चेक कर लेंगे, ठीक है। हाँ बताइएगा। अगला क्वेश्चन आपके लिए बच्चा, अगला क्वेश्चन क्लास के अंतर्गत, हाँ, अगला क्वेश्चन देखिए, धरा और धारा। क्या कहा हमने? धरा कहा, धरा और धारा। धारा का अर्थ आप सभी जानते हैं, फिजिक्स भी पढ़े तो धारा देखने को मिला है। तो धारा क्या है? प्रवाह कह सकते हैं, किसी का प्रवाह। तो कहाँ दिख रहा है प्रवाह? यही दिख रहा है, पानी का प्रवाह, बिल्कुल सही। और धरा किसका पर्यायवाची होता है? पृथ्वी का पर्यायवाची होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन आपके लिए बेटा, अतिथि और आतिथ्य, ध्यान दीजिएगा, अतिथि और आतिथ्य। अतिथि का क्या होता है बच्चा? जिसके आने का कोई तिथि न हो, बिल्कुल सही, जिसके आने का कोई तिथि न हो। और आतिथ्य क्या होगा? अतिथि की जो सेवा करने वाला होता है। जैसे कोई आ जाता है आपके घर में, मामा जी आ गए, तो मामा जी का सबसे ज्यादा केयर यानी उनका सेवा कौन करेगा? उनके भांजे लोग करेंगे, है ना। मामा क्या चाहिए, कहाँ चले, कहाँ घुमाए, कहाँ ले जाए, है कि नहीं। तो आतिथ्य क्या होता है बच्चा? अतिथि की सेवा करने वाला। तो कहाँ है अतिथि की सेवा करने वाला? ऑप्शन नंबर ए में। शानदार, अतिथि जिसके आने की कोई तिथि न हो। अगला क्वेश्चन आपके लिए, अग और अग। हमने क्या कहा? अग। अग का मतलब क्या होगा भाई? अग की बात करें तो अचल, और अघ का मतलब होता है पाप। ये जो अघ है ना, इसका अर्थ क्या होता है? पाप। और अघ का मतलब होता है बच्चा अचल। तो कहाँ दिख रहा है अचल और पाप? कहाँ दिख रहा है बच्चा? ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। शानदार, बिल्कुल शानदार। अगला देखिए, आभरण और आमरण। आभरण कहते हैं, आभरण का मतलब बच्चा होता है आभूषण। आभरण का अर्थ क्या होता है? आभूषण। नोट करते चलिए ताकि ये कंसेप्ट पर आधारित अगर आपको अर्थ पता रहेगा तो ये बहुत इजी आते हैं। अगर एक का अर्थ अगर आप सही सही पता कर लेते हैं तो दूसरा अपने आप मिल जाता है। आभरण का क्या होगा? आभूषण। आमरण का क्या होता है बच्चा? मृत्यु पर्यंत, मृत्यु के बाद, यानी आमरण का मतलब क्या कहते हैं? मृत्यु पर्यंत। नोट कर लीजिए कहां पर दोनों अर्थ लिखा हुआ दिख रहा है, तो कहेंगे ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है। खत्म। अगला क्वेश्चन, दुर्लभ और अप्राप्य, ध्यान से सुनिएगा, दुर्लभ और अप्राप्त। दुर्लभ का मतलब क्या होता है? कठिनाई होता है, बिल्कुल सही। अप्राप्त का मतलब क्या होता है? बिल्कुल न मिले, कहते हैं ना अप्राप्त है, नहीं अप्राप्त है, नहीं मिल पाएगा, ये चीज क्या है? दुर्लभ है, यानी ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन बेटा, अगला कहता है आपसे, देखिए अगला, उच्च उच्चखल, उच्छखल और उदंड इसके बीच में है, उच्छखल और उदंड के बीच में बच्चा उदंड। तो उच्छखल का मतलब होता है नियमबद्ध न होना, इसका अर्थ क्या होता है? नियमबद्ध न होना, नियमबद्ध न होना, नियमबद्ध न होना। क्लियर है? ये हो गया शानदार। और क्या आता है? उदंड। उदंड का मतलब क्या होता है बच्चा? जो दंड से न डरता हो। उदंड का मतलब क्या हो जाएगा? जो दंड से न डरता हो, जो दंड से से न डरता हो। उदंड का मतलब है जो दंड से न डरता हो। क्लियर है? न डरता हो। कहां पर है? नियमबद्ध न होना, जो दंड से नहीं डरता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, निद्रा और तंद्रा। निद्रा क्या है बच्चा? निद्रा की बात करें तो सो जाना, जैसे सो जाना, निद्रा का अर्थ क्या है? सो जाना। और तंद्रा का है कि उघना, जैसे आप रात में सोते सोते कुछ ऊँघते हैं, बलबलाते हैं, तो वो आता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन बेटा, अगला देखिए, सुगंध और सौगंध। सुगंध जो कि आपको मिलती है, सौगंध जो कि आप शपथ खाते हैं, है ना, कसम, सौगंध है, कसम खा रहे हैं। सौगंध का अर्थ क्या होगा? कसम खाना, कसम खाना, या आप कह सकते हैं शपथ लेना, बिल्कुल ये दोनों हो सकता है। सुगंध का अर्थ क्या होगा? महक, महक कहां पर दिख रहा है? महक और शपथ, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? आइए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला कहता है क्षति, क्षिति। क्या लिखा हमने? क्षति और क्षिति। तो क्षति का अर्थ क्या होगा बच्चा? नष्ट हो जाना। और क्षिति का, क्षिति का पृथ्वी। क्षिति किसकी पर्यायवाची है? तो कहेंगे पृथ्वी की पर्यायवाची है। पृथ्वी को हम क्या कहते हैं? क्षिति कहते हैं, बिल्कुल। क्षति का मतलब हानि होना, हानि कह सकते हैं, नष्ट होना, बर्बाद होना, बर्बाद, बर्बाद हो जाना, ये सभी इसका अर्थ है। हानि होना, नष्ट होना, बर्बाद होना। तो कहां पर दिख रहा है भाई? हानि और पृथ्वी, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन आपके लिए लीजिए। अगला क्या कहता है? आपात और आपाद। आपात और आपात, आपात है आपात और आपाद, आपात का अर्थ जानते हैं, आपातकालीन कहते हैं ना कि आपातकालीन सेवाएं, इमरजेंसी, यानी कहेंगे संकट, बहुत भयंकर संकट जिसे कहा जाता है। क्लियर। और यहाँ आपाद, आपाद इसका अर्थ क्या हो जाएगा? तो पैर तक, देखिए लिखा ना आ पाद, पाद का अर्थ क्या होता है? तो कहते हैं पैर, तो इसका अर्थ क्या होगा? पैर तक, पैर तक। तो कहाँ लिखा है? संकट और पैर तक, संकट और पैर तक, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन बेटा, अगला अंब और अंब, ध्यान से पढ़िएगा, अंब है और अंब है, तो अंब किसका होता है? अंब देवी को कहा जाता है बच्चा, देवी का पर्यायवाची, देवी जी का। अंबा, अंबे तू जगदम्बे काली, है ना। अंबा किसको कहते हैं? तो कहेंगे मैम देवी को कहते हैं, देवी को कहा जाता है अंबे, अंब। क्लियर। अंब, अंब आधा भ, म है फिर भ है, अंब, ये किसको हो जाएगा? देवता को कहा जाता है। नोट करिएगा, देवी को अंब कहते हैं, अंबा कहते हैं, और अंब किसको कहते हैं? देवता को कहते हैं, देवी और देवता, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अली, छोटी की मात्रा अली, अली का अर्थ होता है बच्चा भौरा, अली का अर्थ क्या होता है? भौरा, भौरा। और आली, आली, अली और आली, आली का अर्थ होता है सखी, क्या कहते हैं? सखी, सहेली। हाँ लीजिए, आली कहाँ है? सखी और अली, देखिए भौरा और क्या होगा? सखी, ऑप्शन नंबर ए। क्योंकि देखिए यहाँ पर इस छोटी, मतलब यहाँ सखी और भौरा लिखा है तो गलत हो जाएगा, क्योंकि पहले क्या आएगा? अली यानी भौरा आएगा, फिर दूसरे पर आएगा आली यानी सखी। क्लियर है ना? हाँ आइए आगे देखिए। अगला जगत, अगर आप तो के नीचे देखिए हलंत लगा है, जगत ऐसे लिखा है, देखिए जगत हलंत लगा है, तो इसका अर्थ क्या होगा? पहले पहले इसके अर्थ के बारे में जानते हैं। जगत यानी इसको कहा जाता है बच्चा संसार, क्या कहते हैं? जगत। तो आगे आगे उल्टा कर दिया बच्चा, जगत, जगत का अर्थ होगा संसार, ठीक है। और जो जगत लिखा है इसका अर्थ हो जाएगा कुएं का चबूतरा, बिल्कुल सही। क्या है? संसार और कुएं का चबूतरा। शानदार। अगला देख लीजिए, उपल और उत्पल। उपल, उपल का मतलब होता है बच्चा ओ, ओला, जैसे ओला गिरता है ना ठंडी में कि ओला गिर रहा है, उपल का अर्थ होगा ओला। और उत्पल किसका पर्यायवाची है? तो कमल का पर्यायवाची है बच्चा उत्पल। कहाँ दिख रहा है? पहले आएगा ओला फिर कमल, तो ऑप्शन नंबर सी है। अगला देखिए अगला आता है भव और भव्य, ध्यान से समझिएगा, भव और भव्य। तो भव का अर्थ क्या होगा? भव का अर्थ होता है बच्चा संसार, कहते हैं भव्य यानी सुंदर। भव का अर्थ क्या होगा? संसार। भव्य का अर्थ क्या होगा? सुंदर। अगला क्वेश्चन, कर्म और क्रम। तो देखिए कर्म क्या होता है? कार्य होता है, जैसा कर्म करेंगे वैसा फल मिलेगा। और जो क्रम है उसको कहते हैं क्रम वाइज, सीरियस, सीरियल नंबर, क्रम से आइए, सिलसिला, काम और सिलसिला। अगला देखिए अपत्य और अपश्य, क्या लिखा है? अपत्य, अपत्य का मतलब होता है बच्चा संतान। अपत्य का अर्थ क्या होता है? संतान। नोट कर लीजिए, संतान। और ये जो अप, अपश्य लिखा है, अपश्य आधा स है इसमें। अपश्य क्या होगा? अहितकर, जो आपका हित न चाहे, अहितकर, अहितकर, जो आपका हित न चाहे, यानी संतान और अहितकर हो जाएगा। अगला चलते हैं बेटा, अगला आता आवरण और आभरण। आवरण का अर्थ क्या होता है बच्चा? पर्दा। आभरण का भी हमने अर्थ बताया था कि आभरण का अर्थ होता है आभूषण कह सकते हैं, आभूषण कह सकते हैं, गहना कह सकते हैं, है ना, ये इसका आभरण का। आवरण का अर्थ कहते हैं पर्दा करना, पर्दा। क्लियर? तो कहाँ लिखा है पर्दा? पर्दा और गहना कह सकते हैं या आभूषण कह सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी में है पर्दा और गहना। देखिए अगला क्वेश्चन बेटा, अब तो ये हमने कल कराया था। बात जो हम और आप करते हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हैं, और बात का अर्थ होता है वायु। तो बातचीत और वायु कहाँ है? ऑप्शन नंबर बी में है। कल के क्वेश्चन का है। वहन और बहन, क्या कहा बच्चा? वहन, वहन क्या होता है? वहन होता है ढोना। जैसे कोई कहते हैं वहन कर रहे हैं, किसी माल का लोडिंग करते हैं, जैसे सामानों को ले जाना ले आना, क्या कहलाता है? वहन। यानी वहन का अर्थ हो जाएगा ढोना। और बहन तो जानते हैं क्या कहते हैं? भगनी को कहते हैं, भगनी, भगिनी। क्लियर है? भगिनी कहाँ है भैया? तो कहेंगे मैम जी ऑप्शन नंबर ए में है। अगला क्वेश्चन बेटा लीजिए, अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए हमारे विद्यार्थी। अनुभव और अनुभूति क्या है? अनुभव और अनुभूति है बेटा, अनुभव और अनुभूति। तो अनुभव क्या है? जैसे कि आपका जो ज्ञान है, आप ज्ञान जो प्राप्त करते, कहते हैं ना कि कितना अनुभव है आपके पास कार्य करने का, कितना एक्सपीरियंस, जिसे कि व्यवहार से प्राप्त आंतरिक ज्ञान है ना, व्यवहार से प्राप्त यांत्रिक ज्ञान को कहते हैं बच्चा अनुभव। अनुभूति क्या होती है? चिंतन से प्राप्त, चिंतन से, जिस पर आप रिसर्च करते हैं, अपने कहा जाए चिंतन से प्राप्त आंतरिक ज्ञान, जैसे प्रभु से आ, कहा जाए जैसे मोक्ष प्राप्ति, निर्माण करना, ये सब के प्रति अगर आपको ज्ञान होता तो उसे अनुभूति कहते हैं कि प्रभु का दर्शन हुआ, प्रभु का भजन हुआ, कीर्तन हुआ, बहुत ही दिव्य भव्य अनुभूति की आ, आ, कहा जाए भव्य अनुभूति हमें प्राप्त हुई। तो वो जो होगा बच्चा, जो चिंतन से प्राप्त होगा आंतरिक ज्ञान, उसे क्या कहेंगे? अनुभूति कहेंगे। बिल्कुल सही। देखिए, अनुभूति में बच्चा अनु पर छोटी की मात्रा, भ पे बड़ाऊ की मात्रा रहेगा। अनुभव क्या होता है? व्यवहार से प्राप्त ज्ञान को कहा जाता है। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन बेटा। अच्छा, अब अगले की बात करें तो अगला हम लिखेंगे और इसका अर्थ आप बताएंगे। तैयार है? ये एमसीक्यू टाइप्स के क्वेश्चन थे जो हमने कराए। एमसीक्यू में इस तरीके के पूछे गए प्रश्नों का सिलसिला था। तैयार है ना बच्चा? अब आइए, हर और हरि, हमने कहा हर, बताइए हर और हरि का अर्थ बताइए भाई। हर की बात करें तो हर किसको कहेंगे, हरि का अर्थ क्या होगा? तो हरि का आप सभी जानते हैं। हर देखिए बच्चा शंकर को कहते हैं, हर हर महादेव, तो क्या हो जाएंगे? शंकर जी हो जाएंगे। बिल्कुल सही। किसको कहते हैं बच्चा? शंकर जी को कहते हैं। हरि किसको कहते हैं? हरि विष्णु जी को कहते हैं। देखा आपने, क्या बात है। अगर मात्रा छोटी की लग गई तो विष्णु जी हो जाएंगे, अगर मात्रा आपने हटा दिया तो शंकर जी हो जाएंगे। नाम उनके अनेक हैं, रूप तो एक ही है। हर हरि, हर हरि, है ना। तो हर क्या हो जाएगा बच्चा? शंकर जी को कहते हैं। हरि किसको कहते हैं? विष्णु को कहते हैं। अब आइए अगले पर, अगर हम लिखे श्रवण और श्रमण, ध्यान से सुनिएगा, पहला हमारा चलेगा। हमने कहा बच्चा दूसरे पर श्रवण, श्रवण, श्रवण और श्रमण, क्या कहा? श्रवण और श्रमण। लीजिए क्या लिखा हमने भाई, देखिए श्रवण हो गया, श्रमण हो गया, श्रवण और श्रमण, बताइए आंसर दीजिए बच्चा। हाँ, श्रवण और श्रमण, श्रवण क्या हो जाएगा? सुनना। श्रवण क्या हो जाएगा बच्चा? सुनना, सुनना। और श्रमण का अर्थ क्या हो जाएगा? श्रमण। श्रमण का अर्थ क्या हो जाएगा? सन्यासी। श्रमण का अर्थ क्या हो जाएगा बच्चा? सन्यासी। नोट करिए, शानदार एकदम। श्रवण हो जाएगा सुनना और श्रवण हो जाएगा, जैसे कहते हैं श्रवण कीजिए, ध्यान से सुनिए प्रवचन को, तो सुनना हो जाएगा श्रवण और श्रवण का अर्थ हो जाएगा सन्यासी। क्लियर है? आइए आगे चलते हैं तीसरे पर। तीसरा शब्द आता है आपसे जलद और जलधि। बहुत बढ़िया कर, करवाए हैं, लेकिन हम ध्यान आ रहा है। जल, जलद, जलद हो गया, जलद बिल्कुल, जलद और जलधि, बताइए इसका अर्थ क्या होगा? जलद और जलधि, इसका अर्थ दीजिए बच्चा, जलध और जलधि का अर्थ क्या होगा? लाइन से आंसर दीजिए आप सभी विद्यार्थी। और आपको पता है ना क्लासेस की टाइम क्या है, एक न्यू अपडेट गई थी जो कि आपके पूरे क्लास के बारे में बताया गया था, कौन सी क्लास कब है, कितने टाइम पर चल रही है। तो प्लीज आप सभी विद्यार्थी उस टाइम तक क्लास को अटेंड करिए, बढ़िया से अपने एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी पे लगे रहिए। आइए आंसर दीजिए बच्चा, जलद का अर्थ क्या होगा? The, the आ गया यानी बादल हो जाएगा। जलद का अर्थ क्या हो जाएगा बच्चा? बादल। और जलधि, जलधि किसका पर्यायवाची है? समुद्र का। समुद्र का पर्याय बच्चा, पर्यायवाची जरूर याद करिएगा, आता है जलधि हो गया, रत्नाकर हो गया, सागर हो गया, ये सभी के सभी समुद्र के पर्यायवाची हैं। क्लियर है? आगे चलें, कर लेंगे ना? हाँ, उम्मीद करेंगे कि सभी विद्यार्थी अब हमारे कर लेंगे। अब इससे भी बेहतरीन शब्द जो कि आपके 2024 में आने वाले, उन पर थोड़ा सा परिचय किया जाए। आइए, तैयार है ना? बहुत बढ़िया। चौथा शब्द, चौथा शब्द हम आपके लिए लिख रहे हैं बेटा। हाँ। चौथे शब्द की बात करें तो चौथे शब्द में हम लिखते हैं साला साला। कहेंगे मैम दोनों तो एक ही जैसा बोल रही हैं। बिल्कुल, देखिए ये साला है और इधर भी साला है, क्या बात। ये देखिए कुछ विद्यार्थी को अगर कहा जाएगा साला लिखिए तो कुछ इस तरीके से लिख देंगे, कुछ हमारे बच्चे ऐसे लिख देंगे, लेकिन इनको अर्थ पता होना चाहिए कि क्या है। साला साला तो पत्नी का भाई क्या कहलाता है बच्चा? साला कहलाता है, बिल्कुल सही। ये जो है ये क्या कहलाएगा? पत्नी का भाई, यानी मामा जो होंगे भाई तो आपके पापा के क्या लगेंगे? साला लगेंगे। पत्नी का भाई, बिल्कुल भाई, वो हो जाएगा साला। और ये जो साला है ना, ये जो साला शरीफा सा वाला साला, ये हो जाएगा भवन, यानी रहने या ठहरने का जो स्थान होता है। तो लिख लीजिए बच्चा, रहने या जैसे धर्मशाला कहते हैं ना, धर्मशाला है, तो रहने या ठहरने का, रहने या ठहरने का स्थान क्या कहलाता है? साला कहलाता है। नोट करिए, बहुत बेहतरीन। 2019 के पेपर का ये क्वेश्चन है, साला साला। इसमें तो विद्यार्थी कर लेते हैं, ऑप्शन मिलेंगे, ऑप्शन वाले रहेंगे आपको, एमसीक्यू टाइप के रहेंगे, ठीक है। आगे चले बेटा, आइए अगले पर चलते हैं। हो गया सप्त और सप्त। देखिए हमने कहा चार पांचवें पर हमने कहा बच्चा सप्त ऐसे लिखा है, सप्त, फिर लिखा है सप्त, देखिए ऐसे दोनों, देखिए स इधर स है, इधर आपका सर्प वाला और इधर शरीफा स, लेकिन अर्थ अलग हो जाएगा। कहेंगे मैम इसका क्या हो जाएगा? इस सप्त का अर्थ और इस सप्त का अर्थ बताइए।
तो ये जो शब्द लिखा है, जो सर्प वाला शब्द है, इसका अर्थ होता है सात, और जो शरीफा स वाला शब्द है ना बच्चा, इसका अर्थ होता है सौ। देखें कितने का अंतर हो गया, यानी सर्प वाला स रहेगा तो सात हो जाएगा और शरीफे स वाला स रहेगा तो सौ हो जाएगा। क्या बात है, क्लियर है ना, हो जाएगा भाई। अब आइए अगले पर चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे। बहुत सुंदर सुंदर शब्द लेकर आए हैं भाई, जिसमें आप भी कहेंगे कि मैम केवल कहा जाए व्यंजन अगर बदल दे रहे हैं तो उसका अर्थ बदल जा रहा है। बिल्कुल बच्चा कह सकते हैं, अगर आप व्यंजन बदल दिए तो उसका अर्थ बदल जाएगा। छठवां नंबर बेटा, छठवें नंबर पे आता है जैसे व्यंग, जैसे कहते हैं बड़ा व्यंग बातें चल रही हैं, कमेंट जिसे आप कहते हैं व्यंग, हिंदी में उसको कहा जाता है बच्चा व्यंग। क्या कहते हैं? व्यंग। और एक होता है व्यंग, दोनों में अंतर है। देखिए ये व्यंग हो गया और एक होता है व्यंग। अब विद्यार्थी बताइए इनका अर्थ क्या होगा, आधा ग फिर य, हाँ व्यंग क्या होगा? तो इसका बच्चा होता है, इसका अर्थ आप सभी जानते हैं कि मैम ताना मारना, ताना देना, कटाक्ष बोलना, है ना, कटाक्ष बोलना, आपको विपरीत शब्द सुनाना जिसके वजह से आपके अंदर कहा जाए लड़ने की क्षमता जागृत हो जाए, तो वो होता है व्यंग। और इस व्यंग का अर्थ होता है बच्चा जैसे कि विकलांग व्यक्ति या अंग रहित जिसे कहा जाता है। क्या कहते हैं? विकलांग। विकलांग व्यक्ति को ये वाला व्यंग, व्यंग, और ये क्या है? व्यंग्य, है ना, ग इसमें साइलेंट हो जाता है, उच्चारण दोनों का एक ही होता है। विकलांग व्यक्ति कह दीजिए या अंग रहित, मतलब किसी अंग से भाई वो विकलांग हो, अंग रहित भी कहा जाता है। नोट करिएगा। हाँ क्लियर है बेटा, आगे चलें, आइए अगले पे चलते हैं। छठवें के बाद सातवें नंबर पे, हाँ प्रथा और पृथा। सातवें नंबर पे हमने लिखा प्रथा, इधर है प्रथा और इधर है बच्चा पृथा, पृथा, प्रथा और पृथा। क्लियर है? प्रथा क्या है और प्रथा? प्रथा जैसे कि रीति रिवाज होता है जो कि आपके यहाँ अलग होगा, दूसरे यहाँ अलग होगा, हर एक जगह पे अलग अलग रीति रिवाज होता है, तो वो हो जाता है आपका प्रथा। बिल्कुल। पृथा क्या होता है बच्चा? पृथा, पृथा बच्चा कुंती को कहते हैं। कुंती कौन? आपके कर्ण की माता, जिसे सूर्य पुत्र कहा जाता है, है ना, कुंती पुत्र कहा जाता है। तो ये प्रथा क्या हो गया बच्चा? तो कहेंगे मैम रीति रिवाज के बारे में बताया गया। बिल्कुल रीति रिवाज, रीति रिवाज, और ये जो पृथा है ना, ये कुंती को कहा जाता है बच्चा। कुंती का पर्यायवाची कह सकते हैं कि पृथा होता है। क्लियर है? कर लेंगे, आगे चलें, आठवें नंबर पे आइए। आठवें नंबर पे, आठवें नंबर पे आते हैं, जैसे लिखा है स्वपच। देखिए हमने लिखा, ये बड़ा बढ़िया हम लिख रहे हैं भैया, स्वपच। ये एक होता है स्वपच। देखिए उच्चारण दोनों का सेम है, उच्चारण दोनों का सेम है बच्चा। आप शरीफा सौ और ये सर्प वाले में तो बेहतरीन अंतर देख रहे हैं, जैसे साला साला हो गया, फिर क्या था साला साला के बाद एक हमने लिखाया था सप्त सप्त हो गया। अब स्वपच स्वपच, इधर स, वो वाला है सर्प वाला स और इधर शरीफा स है। बताइए क्या होगा अर्थ? तो ये जो स्वपच है, देखिए इसका जो होता है, जो शरीफा स है, ये स्वयं पाकी होता है। क्या होता है? स्वयं, ऐसे लिखा देखिए, स्वयं पाकी, स्वयं पाकी मतलब तो आप अपने द्वारा, या कह सकते हैं खुद ही बनाना। और ये जो स्वपच है, इसका अर्थ होता है चंडाल। हाँ, क्या होता है? चंडाल। लिख लीजिए, देखें मतलब सर्फ स अगर लगेगा, ये वाला स लग जाएगा सर्प वाला, तो वो हो जाएगा स्वयं पाकी, और शरीफा स अगर लगा दिए तो हो जाएगा चंडाल। लीजिए नोट करिए, बहुत बेहतरीन अंतर है भाई शब्दों का। देखिए कहा जाए हिंदी एक ऐसी मतलब हिंदी एक ऐसा विषय है, अगर मात्रा को बदलेंगे तो अर्थ बदल जाएगा, व्यंजन को छे, छेड़ेंगे तो चंडाल हो जाएंगे। देखें तो वही अर्थ है। आइए आगे चलें, आगे हाँ बताइएगा। आयस और अयस, हमने कहा बच्चा आयस और अयस, क्या लिखा? आयस, आयस, आयस और अयस। देखिए आयस और अयस का अर्थ बताइए, देखा आपने, आयस और अयस। तो आयस क्या होता है बच्चा? लोहा को कहा जाता है। और अयस क्या होता है? अपकृति। कहते अयास हमको दोष लग गया है ना, अनायास है। तो अयस क्या हो जाएगा बच्चा? अयस क्या हो जाएगा आपका? अपकृति हो जाएगा। ये जो अयस है इसका अर्थ क्या हो जाएगा? अपकृति, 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 ठीक है, अपकृति हो जाएगा बिल्कुल। और जो ये आयस लिखा है हमने, आयस, इसका अर्थ होता है लोहा। नोट करिएगा, लोहा और अपकृति, बिल्कुल। नंबर कौन सा हो जाएगा? कितने नंबर तक थे? आठ, यानी नौवें नंबर पे आ चुके हैं, नौवें नंबर पे है बेटा। दसवां नंबर आपके लिए, दसवें नंबर पे है, हाँ बताइए। और कुछ शब्द आपको जो कि लगे। एक होता है द्वीप और द्वीप। देखिए बहुत ही कहा जाए छोटी की मात्रा बड़ी की मात्रा को ध्यान में रखते हुए, जैसे अगर आप लिखते हैं द्वीप बड़ी की मात्रा, ये द्वीप, और फिर लिखते हैं द्वीप छोटी की मात्रा, इनके में भी अंतर है भाई।
दोनों द्वीप है, पढ़ेंगे कि हाँ द्वीप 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 द्वीप, क्लियर है। लेकिन बच्चा जो अर्थ है ना यहाँ से अलग हो जाएगा। बोलेंगे मैम क्या हो जाएगा? तो जो बड़ी की मात्रा द्वीप है, बड़ी की मात्रा द्वीप का अर्थ हो जाएगा बच्चा क्या हो जाएगा बताइए? छोटी के मात्रा का तो हाथी हो जाएगा, और ये द्वीप जो है टापू, जैसे कहते हैं ना कि महाद्वीप, महाद्वीप यानी आप क्या हो जाएगा महाद्वीप, यानी ये जो बड़का वाला द्वीप है इसका अर्थ हो जाएगा टापू, और जो छोटका वाला अर्थ है, ये जो छोटा वाला द्वीप है इसका अर्थ होता है हाथी। क्या होता है? हाथी। नोट कर लीजिए, हाथी के पर्यायवाची में भी इस द्वीप का अनेकार्थी शब्द में भी यूज किया जाता है। हो जाएगा ना। आगे चले, गणना, गणना, बहुत बढ़िया शब्द हमने लिखा भाई, लिखा गणना। देखिए ग्यारह नंबर पे गणना, गणना और गणना दोनों का अर्थ अलग है। कहेंगे बिल्कुल, एक होता है चुभना, गणना का अर्थ क्या हो जाएगा? गणना का मतलब चुभना, और ये गणना क्या होता है बच्चा? गिनती करना, गिनती करना, इसका अर्थ क्या होगा? गिनती। और इस गणने का अर्थ क्या हो जाएगा? चुभना। फटाफट नोट करिए तो बारह नंबर पे, अगला बारहवें नंबर पे बच्चा आगे चलते हैं। कांति और क्रांति, देखिए कांति, कांति, देखिए इसे जो आता है बाबा रामदेव का कांति रहता है, दंत कांति लिखा रहता है, क्रांति नहीं लिखा रहता है, दंत कांति आता है ना, टूथपेस्ट, पेस्ट, टूथपेस्ट जी हाँ, तो कांति लिखा होता है। और आप कहते हैं कि नहीं क्रांति होगा, अरे ना भाई, दोनों शब्द का अर्थ अलग अलग है। अगर कांति है तो इसका मतलब होता है आभा, चमक। क्या कहते हैं कांति का अर्थ क्या होता है? चमक होता है। दंत कांति यानी दांतों का चमक, आभा, इसका अर्थ होगा। और क्रांति का मतलब होता है विद्रोह। क्या कहते हैं? विद्रोह, उथल पुथल, है कि नहीं? नोट करिएगा, विद्रोह। समझ में आया? अब बाबा रामदेव का ब्रश जो आप वो कहा जाए टूथपेस्ट यूज करते हैं, अब उसका अर्थ समझ में आ गया कि दंत कांति यानी दांतों का चमक, आभा। बिल्कुल आगे चले, हो जाएगा भाई। जितने विद्यार्थी एक बार बताइए तो सही, बेहतरीन शब्द एक एक आपके लिए आए हैं बढ़ के। हाँ अब आइए, अब आता है बच्चा रुचिर। क्या हमने कहा? रुचिर और रुधिर। क्या है? रुचिर, रुचिर, रुचिर है और इधर रुधिर है, ध्यान दीजिएगा, रुचिर और रुधिर। अब इनका अर्थ बताइए तो स्पीड के साथ। कहेंगे रुधिर तो हम बायो में पढ़े हैं, बहुत पढ़े हैं, हम कहे बा भाई तो बता दो भैया लाल, ये रुधिर का अर्थ तो आप जान ही रहे हैं। रुधिर का मतलब हो जाएगा, इस रुधिर का अर्थ हो जाएगा रक्त, रक्त, खून कह सकते हैं, खून भी कह देता है बिल्कुल। और रुचि का अर्थ हो जाएगा बच्चा सुंदर, क्या हो जाएगा? सुंदर। नोट करिए, सुंदर, शानदार, जबरदस्त। अगला चौदह नंबर पे आ चुके, चौदहवें नंबर पे। अब जैसे हम आपसे कह दें रस और रास, क्या कहा हमने? रस पढ़े हैं ना व्याकरण में, देखिए रस है और दूसरा आता है रास। तो रस का अर्थ क्या हो जाएगा? रस की बात करें जो कि आप रस पढ़ते हैं, तो रस का मतलब आनंद, आनंद की अनुभूति होती है, कहा था ना आनंद, आनंद कह सकते हैं, अर्क कह सकते हैं, ठीक है, रस। और रास का अर्थ क्या हो जाएगा? लगाम, लगाम लगाना। क्या हो जाएगा बच्चा? लगाम लगाना। क्लियर हो जाएगा ना? लिख लेंगे, कोई दिक्कत अगर है तो बताइए हमें। उम्मीद करेंगे कि आप अब सीख गए हैं भाई। जितने हमारे विद्यार्थी हैं, एक एक से आपको तीन दिन पूरा हमने समश्रुति भिन्नात्मक यानी शब्दों के बीच में सूक्ष्म अंतर कराया। इस पर हमने बच्चा आपको एमसीक्यू टाइप के भी क्वेश्चन बहुत लाए हैं, देख रहे हैं एमसीक्यू टाइप के भी क्वेश्चन है। जैसे देखिए अंश, कटिबंध, ये सब हमने करा रखा है, चार ऑप्शन के तहत मिलेंगे। जैसे ये दे रखा है, जैसे लिखा अंश और अंशु, तो अंश क्या हो जाएगा बच्चा? अंश ये हिस्सा को दर्शाते हैं, जैसे भिन्न में कहते हैं ना अंश, अंश का अर्थ क्या होगा? भाग, कहेंगे यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। लेकिन ये जो अंशु है ना, ये किरण होता है। क्या होता है? अंशु का अर्थ क्या होगा? किरण होगा। बहुत बढ़िया। तो कहां पर लिखा है भाग और किरण, कहां पर है बताइए, कौन से ऑप्शन में है? हाँ बताइए बच्चा, भाग और किरण ऑप्शन नंबर सी। इसी तरीके से आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के सेट में ऑप्शन के साथ मिलेगा। थ्योरी हमने इसलिए लिया ताकि आपको कंसेप्ट को समझाते हुए, उसके अर्थ को समझाते हुए एक एक पॉइंट प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ आपको अध्ययन कराया। तो आप बेहतरीन तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, शब्दों के बीच में सूक्ष्म अंतर को पहचानना या समश्रुति भिन्नात्मक अर्थ, अर्थों को समझना। तो बताइएगा आपको सेशन कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में अपने रिप्लाई करिएगा, फीडबैक दीजिएगा। जो विद्यार्थी नए हैं, अभी तक क्लास को ज्वाइन नहीं किए हैं, तो आपके लिए भाई अभी भी कहा जाए बैच स्टार्ट है, एकदम न्यू बैच है, जिसमें आपको हर एक सब्जेक्ट का यानी फुल सब्जेक्ट का प्रिपरेशन कराया जा रहा है पैरामेडिकल के तहत। पूरा उनका सिलेबस से हो, चाहे उनका फीस हो, चाहे कॉलेज में दाखिला कैसे हो, कैसे आप एग्जाम को वन टाइम में ही क्रैक कर सकते हैं, सभी गतिविधियां जो है बच्चा आपको raceva paramedical पर ही मिलेंगी। तो जो विद्यार्थी नए हैं तो उनसे आग्रह है, अनुरोध है कि पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसके बाद अपने सब्जेक्ट के वाइज पूरे सिलेबस का अध्ययन करने के लिए न्यू बैच से ज्वाइन करिए। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।